हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी हमेशा की तरह बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, शरीर के किसी भी हिस्से में कितने सालों पुराना भी दर्द हो, फिर चाहे घुटनों में दर्द हो, आपके कंधों में दर्द हो, पिंडलियों में दर्द हो, एड़ियों में दर्द हो या फिर फटी हुई एड़ियां हैं, आज मैं आपको एक ऐसा देसी तरीका बताऊंगी जिससे आपके सारे दर्द बिल्कुल गायब हो जाएंगे। फिर चाहे आपके घुटनों में, शरीर के किसी भी हिस्सों में कितने भी सालों से दर्द क्यों ना हो, पाँच मिनट के अंदर आपका सारा दर्द खींच कर ये बाहर निकाल देगा। आज एक ऐसा देसी तरीका मैं आपको बताऊंगी। बहुत सारे लोग अपने घुटनों की मालिश करते हैं, कमर की मालिश करते हैं, एड़ियों की मालिश करते हैं, लेकिन फिर भी उनका दर्द बिल्कुल ख़त्म नहीं होता। आज मैं आपको ऐसा तरीका बताने वाली हूँ जिससे सालों पुराना आपके शरीर का हर दर्द बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। ध्यान से आपको इस वीडियो को देखना है ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो। वीडियो ज़रा से भी पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसे शेयर ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पर आज मैं आपको बताऊंगी दो तीन ऐसे तरीके जिससे कि आपके हर तरीके का दर्द खत्म होने वाला है। तो सबसे पहले आपको लेना है यहाँ पर लोहे का तवा। ध्यान से देखिएगा, आपको नॉन स्टिक तवा यूज़ नहीं करना है। लोहे की कोई कढ़ाई हो उसे ले लीजिए या लोहे का तवा ले लीजिए। लोहे का ही बर्तन आपको इस्तेमाल करना है। इसमें आपको डालना है सरसों का तेल। मैं आपको सिर्फ यहाँ पे थोड़ा सा बना के दिखाऊंगी। आपको अगर कोई भी समस्या है तो आप यहाँ पर इसे ज़्यादा क्वांटिटी में बनाइएगा। उसके बाद आपको लेना है तेज़पत्ता। ज़्यादा नहीं लेना, मैंने थोड़ा सा तेल में डाला है तेज़पत्ता। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना है तो तेज़पत्ता की मात्रा ज़्यादा करिएगा। इसके बाद आपको इसमें मिलाना है एक कपूर, और कपूर का पाउडर बनाने के बाद तवे को आपको गैस के ऊपर रखना है। इसे तब तक तेल को आपको गर्म करना है जब तक कि तेज पत्ते का रंग बिल्कुल चेंज नहीं हो जाता। अभी जो इसका कलर है ये बिल्कुल चेंज होके एक डार्क ब्राउन कलर का हो जाएगा। तब आपको यहाँ पर गैस को बंद करना है। तो मैंने यहाँ पर थोड़ी सी क्वांटिटी में आपको बनाकर मैं दिखा रही हूँ, लेकिन आपको ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना है अगर आपको ज़्यादा दिक्कत है तो। ये एक ऐसा तरीका है जिससे कि सालों पुराना आपका दर्द बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि लोहे के बर्तन में तेल को गर्म करने के बाद इसमें इतने सारे गुण आ जाते हैं कि जो इसका असर है वो कई गुना आपको बढ़कर मिलता है। तो यहाँ पर आप जैसे देख सकते हैं कि यहाँ पे तेज पत्ते का रंग बिल्कुल काला हो गया है। तो उसके बाद आपको गैस को बंद करना है और किसी बर्तन में तेल को निकाल लेना है। मैंने बस थोड़ा क्वांटिटी में बनाया है, आप इसे ज़्यादा बनाकर यूज़ करिएगा। अब यहाँ पर जब तेल आपका बिल्कुल गुनगुना हो जाएगा तो आपको चम्मच का इस्तेमाल करते हुए यहाँ पे किस तरीके से मसाज करनी है ये आपको ध्यान देना है। तो सबसे पहले उन लोगों के लिए जिनको घुटनों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, मालिश तो कई सालों से कर रहे हैं लेकिन आराम बिल्कुल नहीं होता, तो यहाँ पर आप थोड़ा सा चेंज करिए, सिर्फ मसाज मत करिए बल्कि मसाज करने के तरीके को चेंज करिए। जिन लोगों को ज़्यादा घुटनों में दर्द होता है तो वो हमेशा अपने घुटनों के नीचे कोई कपड़ा, जो मुलायम कपड़ा होता है, उसे फोल्ड करके ज़रूर रखिएगा।
जिससे कि आपके घुटने को सपोर्ट मिलेगा। और इस तरीके से आपको एक ही डायरेक्शन में आपको इसी तरीके से मालिश करते रहना है। कई लोग क्या करते हैं कि इधर भी मालिश करते हैं घुटने के और उधर से भी, और ज़्यादा ज़ोर से मालिश करते हैं तो उनका ghutno ka dard ठीक नहीं होता है बल्कि ज़्यादा बढ़ जाता है। तो कभी भी अगर आपको घुटने में ज़्यादा दर्द है तो बहुत ही हल्के हाथों से आपको मालिश करनी चाहिए, जिससे कि ghutno ka dard बहुत जल्दी ठीक होने लगता है। यहाँ पर जिस तरीके से मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, घुटनों के ऊपर आपको इस तरीके से मसाज करनी है, जिससे कि घुटने के आसपास का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो बहुत जल्दी एक्टिवेट होता है और घुटने के दर्द में काफ़ी आराम मिलता है। तो आप ये वाली मसाज इस तरीके से जैसे इस वीडियो में दिखाई जा रही है, आप डेली कम से कम तीन से चार बार करिए। अगर आपको बहुत ही ज़्यादा घुटनों में दर्द है तो यहाँ पर इस तरीके से आपको दस मिनट तक डेली मसाज करनी है। इसके बाद जिन लोगों के पैरों के तलवों में दर्द होता है चलते फिरते वक्त, या फिर उनके पैरों में जलन रहती है, या फिर उनकी एड़ियाँ हमेशा फटी रहती हैं, कितना कुछ भी लगा लेते हैं लेकिन फिर भी एड़ियाँ फटी रहती हैं, उनकी पिंडलियों में दर्द होता है, एड़ियों में दर्द होता है या पैरों की उंगलियों में दर्द होता है, तो यहाँ पे आपको तेल को इस तरीके से लगाना है और एक चम्मच की मदद से आपको इस तरीके से इसे मसाज देनी है, जिससे कि हमारे पैरों के तलवे में जितने भी एक्यूप्रेशर पॉइंट्स होते हैं वो सारे एक साथ प्रेस होते हैं, जिसकी वजह से हमारे शरीर के हर हिस्से में जहां भी कोई दिक्कत होती है वो इन एक्यूप्रेशर की प्रेस होने की वजह से बिल्कुल धीरे-धीरे करके ठीक होने लगती है। तो यहाँ पर इन सारी परेशानियों को ख़त्म करने के लिए आप अपने पैरों के तलवे में इस तरीके से मसाज ज़रूर करिएगा। खासतौर पे जिन लोगों को इस तरीके से एड़ियों में दर्द होता है, चलते फिरते वक्त कई बार दर्द इतना ज़्यादा हो जाता है कि रात को सोया भी नहीं जाता, बीच-बीच में उठ के पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है, तो यहाँ पर उन लोगों के लिए ये वाली मसाज बहुत ही ज़्यादा कारगर है। साथ ही साथ जिन लोगों की पिंडलियों में दर्द होता है तो वो भी इस तेल से अपनी पिंडलियों पर बढ़िया तरीके से मालिश करके अपने दर्द को ख़त्म कर सकते हैं। तो आप जब पहली बार इस तेल को ट्राई करेंगे ना, तो आपको पहली ही बार में इसका इतना ज़बरदस्त रिजल्ट मिलेगा कि आपको सालों पुराना दर्द भी आपका बिल्कुल गायब हो जाएगा। जिन लोगों को चलते फिरते वक्त पैर की उंगलियों में या पैर के आगे वाले हिस्सों में दर्द होता है तो उनको भी इस तरीके से तेल लगाने के बाद चम्मच के पीछे वाले हिस्से से आपको इस तरीके से मसाज करनी है, जिससे कि नसों में जो दर्द होता है उसमें भी आपको आराम मिलेगा। या फिर कई बार कोई भारी सामान उठाने की वजह से हमारे पैरों में किसी तरीके का कोई मांस वगैरह थोड़ा बहुत खिंच जाता है, या फिर कोई भी दर्द किसी भी वजह से हो रहा है, चाहे मोच आ गई है, तो आप इस तरीके से अब इसे यूज़ करेंगे तो आप देखेंगे आपके दर्द बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। यहाँ पर अगला तरीका है उन लोगों के लिए जिनको पैरों में हमेशा दर्द रहता है, थकान रहती है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको एक बड़ा सा बर्तन ले लेना है जिसके अंदर आपके दोनों पैर आराम से डूब सकें। उसके बाद आपको लेना है गर्म पानी। पानी उतना ही गर्म लीजिएगा जितना कि आप बर्दाश्त कर सकते हैं। इसके बाद आपको लेना है यहाँ पे काला नमक। काले नमक के बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। जिन लोगों के पैरों में सूजन रहती है या किसी भी वजह से स्वेलिंग आ गई है, सूजन हो गई है, दर्द हो गया है, उसके बाद आपको यहाँ पर डालना है बेकिंग सोडा यानी मीठा सोडा, जिसका इस्तेमाल खाने पीने की चीज़ों में किया जाता है, तो इसका इस्तेमाल ज़रूर से करिएगा। दर्द को ख़त्म करने के लिए भी बेकिंग सोडा और काला नमक बहुत ही ज़्यादा कारगर होता है। और इसके अंदर सबसे स्पेशल चीज़ जो वो है मटर के दाने। अगर आपके पास मटर के दाने नहीं हैं तो जो छोटे-छोटे कंचे होते हैं जो बच्चे अक्सर खेलते हैं जिनसे, उनका इस्तेमाल करिएगा। तो यहाँ पर इस तरीके से आप मटर का यूज़ करिएगा। ज़्यादा दाने नहीं लेने हैं, बस आपको 8 से 10 दाने मटर के यहाँ पे लेने हैं और पैर के नीचे आपको इन्हें दबाकर हल्के हल्के पैरों से आपको इन्हें पैरों के नीचे मसाज देनी है, जिससे कि आपके एक्यूप्रेशर पॉइंट भी प्रेस होते हैं और आपके पैरों में भी बहुत आराम मिलता है। लेकिन पानी के अंदर जितनी भी चीज़ें मैंने डाली हैं यहाँ पे, आपको भी यही चीज़ें यूज़ करनी है, जिससे कि आपके पैरों की स्वेलिंग ख़त्म होगी, पैरों का दर्द ख़त्म होगा, फटी एड़ियाँ हैं तो वो भी अच्छी होंगी। अगर किसी तरीके का पैरों में कोई फंगल इन्फेक्शन है जो कि अक्सर गंदे पानी की वजह से या गंदे सॉक्स पहनने की वजह से पैरों में हो जाते हैं, तो उसमें भी आपको आराम मिलेगा। किसी तरह की कोई एलर्जी है, स्किन उतरने लगी है, तो वहाँ पर भी ये आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा पहुँचाने वाला है। और इस तरीके का इस्तेमाल बड़े से लेकर बच्चे से बूढ़े तक हर कोई कर सकता है। बहुत ही आसान तरीका है जिसे हर कोई आजमा सकता है और अपने हर तरीके के दर्द को ख़त्म कर सकता है। तो यहाँ पर कम से कम आप 10 मिनट तक, यानी जब तक आपका पानी गर्म है तब तक आपको करना है, वरना कम से कम 10 मिनट तक पानी को पैरों के अंदर इस तरीके से आपको ज़रूर रखना है, जिससे कि बहुत ही ज़्यादा फायदे होने वाले हैं। और हमेशा की तरह दोस्तों आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स का हमको रहता है बेसब्री से इंतज़ार, तो ज़रूर से बताइएगा आप इस वीडियो को इस वक्त दुनिया के कौन से कोने से देख रहे हैं, अपने शहर और अपना नाम कमेंट ज़रूर से करिएगा।
ये कुछ छोटे छोटे ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स है जिसका इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो आपकी लाइफ तो आसान होती ही है और इन सारे ट्रिक्स के ऊपर किसी तरीके का कोई भी फालतू खर्चा नहीं होता है। उम्मीद करती हूँ कि हमेशा की तरह आपको ये सारी टिप्स पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो रोज़ की तरह एक लाइक ज़रूर से करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलती हूँ आपसे एक ऐसे ही नए वीडियो के साथ कुछ नए नए टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखें। हर हर महादेव।